हाँ जी, स्क्रीन पे कुछ विजिबल है क्या?
Yes sir.
Yes, sir. Arnesh Kumar versus State of Bihar.
Yes, yes. What is the name of the case? Arnesh Kumar versus State of Bihar. This is one of the landmark judgment passed by Honorable Supreme Court. ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट है और खास करके जो नए लॉ स्टूडेंट्स हैं, जो नए advocates हैं, उनके लिए तो वैसे भी जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि इस पार्टिकुलर केस में बहुत सारे गाइडलाइंस दिए हैं with respect to the arresting of a person, that when a person may be arrested and what are the guidelines which police has to follow while making an arrest as per the procedures of the code, that is the CRPC. ठीक है, तो लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था state of Haryana versus Dinesh Kumar वाला case, if I am not wrong, पढ़ा था ना, याद है?
Yes sir.
इसमें भी हमने अरेस्ट और कस्टडी के बारे में इन लेंथ बात की थी कि क्या कस्टडी और क्या अरेस्ट होता है, और फाइनली हम एक कंक्लूजन पे पहुँचे थे कि जी इसका मतलब ये होता है जब एक्चुअली कन्फाइन करे। कई बार डीम्ड अरेस्ट भी होता है, जैसे लास्ट केस में हमने अभी बात किया था दिनेश कुमार वाले केस में। ठीक है, आज जो केस है वो काफी इंटरेस्टिंग केस है। इसलिए इंटरेस्टिंग है क्योंकि जो प्रोविजंस के, के अंदर इसमें अरेस्ट हुआ है दैट इज यूनिक, और इसका इतना रैम्पेंट मिसयूज हुआ है कि ये मिसयूज जग जाहिर है। मतलब यदि आप लॉ स्टूडेंट हैं या lawyer हैं तो इसके मिसयूज के बारे में आपको पता होगा। ठीक है, one provision of IPC that is 498A, ये क्या होता है इसको भी हम देखने का प्रयास करेंगे कि 498A होता क्या है और क्यों इसका मिसयूज है, क्या रीजन है, रीजनिंग क्या है मिसयूज होने का। तो first of all we must go through the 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 IPC, the contents of the 498A of the IPC. Just for a moment let me take you through the provision. कहाँ आईपीसी भैया, देखो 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 देखो, यहाँ आईपीसी। ठीक है, 498A क्या है जरा देख लेते हैं। माइक ऑफ कर दीजिए आप लोग। सी 498A यहाँ पे क्लियरली कह रहा है कि हस्बैंड और relative of husband of a woman subjecting her to cruelty. महिलाओं के प्रति जो अत्याचार बढ़ी है समाज में, उसको ध्यान में रखते हुए ये प्रोविजन जो है ये इंसर्ट किया गया 1983 में कि भाई महिलाओं के प्रति बहुत सारे अत्याचार जो है बढ़ रहा है। अब नाइनटी, 1983 से लेकर के 2000 आते आते, या कहें तो 2005 के बाद इतना मिसयूज होने लगा इसका जिसका कोई हिसाब नहीं, इतना मिसयूज है, मतलब 20-25 साल के बाद इसका मिसयूज देखने को अब मिला है। अब क्या होता है कि इसको ये एक गिफ्ट है हस्बैंड के लिए या उसके रिलेटिव के लिए, कोई भी मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स हुए तो क्या होगा, वो 498 एक का केस लगना ही है, कोई नहीं रोक सकता। हालाँकि इसका ये मतलब नहीं कि सारे के सारे केसेस झूठ हैं, सारे के सारे केसेस में मिसयूज हैं, ऐसी बात नहीं है। देयर आर न्यूमरस केसेस जहाँ पे एक्चुअल में डोमेस्टिक वायलेंस, क्रुअलिटी महिलाओं के प्रति, महिलाओं के अगेंस्ट किया जाता है। हम उसकी पुष्टि नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो मिसयूज हुआ है और जो कोर्ट में सिद्ध हो गया है मिसयूज, उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। इसका ये कतई मीनिंग नहीं लगाना चाहिए कि ये प्रोविजन का सिर्फ मिसयूज ही मिसयूज हो रहा है, नहीं, ऐसी बात मैं आपको ना तो बता रहा हूँ ना तो सिखा रहा हूँ। सबसे पहले हम देखते हैं 498 का प्रोविजन है क्या और क्या कहता है। कहता है कि whoever being the husband or the relative of the husband of a woman subjects such woman to cruelty shall be punished with imprisonment for a term which may extend to 3 years and shall also be liable to fine. Explanation दिया है to for, for the removal of doubt. There is an explanation in the in the in the clause itself. It says that for the purpose of this section, cruelty का मतलब समझा दिया कि what is cruelty within the meaning of 498A of the IPC. कहा कि any willful conduct which is of such a nature as is likely to drive the woman to commit suicide or to cause grave injury or danger to life, limb or health, whether mental or physical, of the woman, ये क्रुअलिटी के दायरे में आएगा। यदि आप किसी महिला को इस कदर परेशान करते हैं, कौन? हस्बैंड या उसके घर वाले। घर वाले में उसका भाई देवर हो सकता है, जेठ हो सकता है, ननद हो सकती है, उसके बच्चे हो सकते हैं, ससुर हो सकते हैं, सास हो सकते हैं, कोई और हो सकते हैं, ये सारे के सारे। इसीलिए इसमें हस्बैंड और रिलेटिव ऑफ द हस्बैंड, तो रिलेटिव ऑफ द हस्बैंड जो है ना वो उसका इंटरप्रिटेशन वाइड है कि यदि ज्वाइंट फैमिली है तो एक्सटेंडेड जो फैमिली मेंबर्स हैं वो भी यदि आ गए, he is also relative of the husband, और महिला चाहे तो उसको भी क्या करेगी, उसका भी नाम दे सकती है और उनको फिर आगे जो ट्रायल है वो फेस करना पड़ेगा। सेकेंड क्लॉज में चलते हैं, क्रुएल्टी का मीनिंग समझ रहे हैं अभी।
इसमें कहता है कि harassment of the women where such harassment where such harassment is with a view to coerce her or any person any person related to her to meet any unlawful demand for any property or valuable, valuable security or or is on account of failure by her or any person related to her to meet such demand. ये बात करता है डॉरी की। किसी भी तरीके का पैसा आप मांग रहे भाई, जो आप लोग नए नए हैं ध्यान रखिएगा इस प्रोविजन का कि यदि पैसा मांगा जाता है, एक क्राइटेरिया यहाँ पे है, ये भी क्रुएल्टी के दायरे में आता है। यदि आप फोर्स करते हैं, अपनी मर्जी से बेटी को दे दिया, पूरा ताजमहल लिख दिया, कोई बात नहीं, बहुत बढ़िया बात है, ताजमहल में शेयर कीजिए, लेकिन यदि आप कोर्स करते हैं, उसको फोर्स करते हैं, अनलॉफुल डिमांड करते हैं और उसके लिए उसको प्रताड़ित करते हैं, यदि वो नहीं मिला तो, तो ये क्रुएल्टी के दायरे में आता है। तो कोअर्शन इज इंपॉर्टेंट। यदि आपने ससुर से मांगा, ससुर जी मुझे ताजमहल चाहिए, वो दे दिया, हाँ ले जाओ तो जी ले जाओ, नहीं आएगा इसके दायरे में। वो बोल रहे हैं कि नहीं पैसे नहीं मेरे पास, बोले दो नहीं तो तेरी बेटी को छोड़ दूँगा, बाहर कर दूँगा, बच्चे नहीं करूँगा, so and so forth. Coercion, वो कोअर्शन नहीं होना चाहिए। तो दूसरे वाले वाला जो सब क्लॉज है उसमें कोअर्शन इज इंपॉर्टेंट। वैसे अपनी मर्जी से दे दिया कोई बात नहीं। पहला जो है कहता है कि wilful conduct which is of such a nature as is like to drive the women to commit suicide. आपने उसको इतना मारा, इतना मारा, इतना इंजरी कॉज किया, पूरा मुँह हाथ मा, मार के दिए एकदम बराबर कर, या फिर आप इंटरनल चोट ऐसा पहुंचाए हैं कि उसके किसी पार्टिकुलर ऑर्गन में प्रॉब्लम हो गया है, या फिर आप हर दिन कुछ ना कुछ करते हैं, मारपीट करते हैं, इंक्लूडिंग सेक्सुअल वायलेंस। क्या है, वेदर मेंटल और फिजिकल, इंक्लूड कर दिया है, ब्रैकेट में लिखा हुआ है, ब्रैकेट में लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, वेदर मेंटल और फिजिकल। तो इंक्लूडिंग सेक्सुअल वायलेंस जो है यहाँ पे इंक्लूड हो जाता है। हाँ ये बात ठीक है, ऑफेंस ऑफ रेप हस्बैंड पे नहीं लगेगा, लेकिन यहाँ पे 498 ए बनता है यदि आप मेंटल और फिजिकल वायलेंस करते हैं अगेंस्ट सर्विस, कोर्स करके, परेशान करके, तो यहाँ पे ही आता। ये जब प्रोविजन लाया गया था तो बहुत इरादा साफ था गवर्नमेंट का लाने का, क्योंकि महिलाओं के प्रति बहुत ज्यादा अत्याचार बढ़ रहा था, उसको कम करने के लिए ये प्रोविजन लाया गया था।
और ऐसी बात नहीं कि कम नहीं हुआ, इससे फर्क भी पड़ा, कम भी हुआ, लेकिन सोसाइटी में ऐसा होता है कि सोसाइटी है डायनेमिक है, डायनेमिक है, हमेशा बदलते रहता है। आज ये है, कल कुछ और था। आज से पचास साल पहले जो सोसाइटी का नेचर था अब नहीं है। अब यदि किसी यंग जो अठारह साल से ऊपर का है उसको यदि आप कुछ बोल दो बोल दोगे और वो जो है एंगल ले लिया, कोर्ट में चला गया, तो फिर नुकसान हो जाएगा आपका। पहले जमाने में ये चीज़ नहीं होता था, माँ बाप ने बोल दिया तो बोल दिया। अब मिनट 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 में कोर्ट लोग जा रहे हैं। उनका जो जो है ना वो बहुत सारी चेंजेज हुए हैं, सोसाइटी चेंज होते रहता है, सोशल मीडिया का इन्फ्लुएंस है, इंटरनेट का जमाना है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आ गया है, ठीक है, इंफॉर्मेशन का बम्बार्डमेंट है। पहले ये सारी चीज़ें नहीं थी तो समाज कुछ और था, अब समाज अलग है। पहले अपने आप को यदि कोई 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 गे पर्सन है, if someone is gay, it was very difficult for him to speak up in the society. अब नहीं है, गे हूं क्या कर दोगे, मेरी मर्जी मेरा लाइफ। समय बदलता है तो समय के साथ हमें भी बदलना चाहिए। तो ये जो प्रोविजन आप देख रहे हैं 498 ए, ये बात करता है हस्बैंड और relative of husband of a woman subjecting her to cruelty. और क्रुअलिटी का मीनिंग नीचे दो सब क्लॉज में दिया गया है। यदि ये ऐसा होता है और महिला कंप्लेंट करती है तो क्या होगा जी, क्या होगा, आपको फेस करना पड़ेगा एफआईआर 498 ए में। This provision is cognizable in nature, this provision is non bailable in nature. इसमें लिखा हुआ नहीं है लेकिन मैं इसको क्या करता हूं, लिख देता हूं। अरे भाई ये लो, ये मैं लिख देता हूं, non non bailable and cognizable. मतलब ये हुआ कि पुलिस आपको बिना वारंट का गिरफ्तार कर सकती है। चलो ठीक है, यहां तक बात समझ में आ गया। पूरा हिस्ट्री आपको बताना जरूरी है, लीगल हिस्ट्री, अदरवाइज समझ में नहीं आएगा। तो फिर क्या हुआ कि साहब बीस साल तक तो चलो ठीक ठाक चला। उसके बाद क्या हुआ, जब नेशनल डेटा ग्रिड का रिपोर्ट आया तो इसमें पाया गया कि 498 ए के एफआईआर में एक्सपोनेंशियली इंक्रीमेंट देखने को मिला है, बढ़ रहा है, हर एक पुलिस स्टेशन में भरा हुआ है, पूरा देश में बढ़ गया, बाढ़ आ गया 498 ए का। तो फिर इस पे रिसर्च किया गया कि भाई ये क्यों हो रहा है। पता लगा कि जी हस्बैंड वाइफ का तो काम ही है लड़ना, बीबी बोली जी कंघा लेके आना, नहीं लेके आया साला लड़ाई कर दी। अरे उल्टा ये भी होता है कई बार, आप बीवी का नाम ले रहे हैं, हो सकता है हस्बैंड ही कुछ करे, कहने का ये मतलब हुआ कि दोनों में कुछ ना कुछ तो होते रहता है। अब हर दिन का बात है और हर दिन कुछ ना कुछ हुआ और यदि कोर्ट में पहुँच गए, थाना में पहुँच गए, तो ऑब्वियसली क्या होगा, बढ़ेगा ही बढ़ेगा। और यदि ऐसा बढ़ने लगे तो फिर क्या होगा, हर घर टूट जाएगा। And we as a society, Indian society is known for family concept. विदेश से लोग आकर के रिसर्च करते हैं कि साला इनका ऐसा क्या सिस्टम बना लिया कि फैमिली कंसेप्ट इतना स्ट्रेंथेंड है, मजबूत है। दूसरे वेस्टर्न कंट्रीज में, यूएसए में, यहाँ तो नहीं है, यहाँ तो सिस्टम अलग है। इतना इंडिविजुअलिस्टिक सोसाइटी है कि कह ही नहीं सकते हैं, बता ही नहीं सकते हैं। आपको पता है, आप लोग यंग माइंड है, आपको पता है सब कुछ। एक कहावत है, कहा जाता है, कई बार आप पढ़ेंगे कि यूएस में, यूके, जहाँ पे ओपन सोसाइटी है, वहाँ पे पता ही नहीं चलता है कि बच्चे का फादर कौन है, क्योंकि दे आर फ्री। और सोसाइटी ये कोई गलत नहीं है, उनका सोसाइटी का माइंडसेट ही ऐसा है, क्या कर सकते हैं। हमारा यही हमने प्रिजर्व करके रखा है, जो अब धीरे धीरे डाइल्यूट होने लगा है, डाइल्यूट टू सम एक्सटेंट हो चुका है already because of the social media influence and internet era, ये सारी चीजें। But we are not going into that. तो गवर्नमेंट ने सोचा कि यार ऐसे में तो हमारा जो कंसेप्ट है वो बिल्कुल खराब हो जाएगा, परिवार टूट जाएगा, फिर कैसे होगा काम, कैसे सस्टेन किया जाएगा। तो उन्होंने कहा एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, अब यदि कोई औरत पुलिस स्टेशन में गई है 498 ए में एफआईआर लिखवाने के लिए, तो police will not register FIR, नहीं करेगी। दिल्ली का कंसेप्ट बताता हूं, और ये मान के चलिए आप कि इसी के जैसा कंसेप्ट अक्रॉस द कंट्री है, अलग-अलग नाम से होगा लेकिन काम इतना ही। जब ज्यादा बढ़ने लगा तो यही ऑप्शन गवर्नमेंट के पास था। उन्होंने कहा कि यार ये कोई महिला यदि आ गई पुलिस स्टेशन में और यदि 498 ए का कंटेंट्स बोल रही है कि ऐसे हो गया, ऐसे हो गया, ऐसे हो गया, तो डायरेक्ट एफआईआर नहीं लिखना है। Even though, even though this offence is cognizable in nature, this offence is non bailable in nature. Cognizable offence में मतलब जैसे ही आप कॉग्निजेबल बात करते हैं, कोई ऐसा इंग्रेडिएंट जो कॉग्निजेबल होने का, का सबूत देता है, यदि वो इंग्रेडिएंट आपके कंप्लेंट में है तो police has to register an FIR, there is no exception, but this is an exception. बोल दिया कि यार यदि लेकर के आएगी तो एक काम करना, इनको आप एक स्पेशलाइज्ड सेल, स्पेशलाइज्ड सेल के पास ऐसे कंप्लेंट्स ट्रांसफर हो जाए, डायरेक्ट एफआईआर नहीं होगा, नो एफआईआर, नो एफआईआर। एक स्पेशलाइज्ड सेल बनाया गया, उसमें लोगों को ट्रेन किया गया, यंग लोगों को नहीं रखा गया, तजुर्बे वाले।
जो सोसाइटी को, समाज को, घर परिवार को समझते हैं, जो शादी ही नहीं किया अभी, उनको क्या पता, दो बार बोला कि हाँ जी हमको करना करना, तीसरी बार में कर देगा, इतना लोड नहीं है। लेकिन जो बहुत एक्सपीरियंस्ड है, बीस साल का शादी उसका ऑलरेडी हो चुका है, तो उसको पता है कि कैसे मैनेज किया जाता है। बोला कि एक्सपीरियंस बंदे को यहाँ बिठाओ, ट्रेनिंग कराओ इसको कि ऐसे केसेस आए तो सबसे पहला काम होना चाहिए घर को जोड़ने का, ना कि तोड़ने का। क्योंकि यदि एफआईआर एक बार हो गया तो आप मान के चलिए 99% केसेस में घर टूटना तय है, कोई नहीं रोक सकता है। एक आध परसेंट ही ऐसा बचता है कि बाद में कंप्रोमाइज हो जाता है, चीजें बच जाती। तो बोला कि इसको फिल्टर आउट कर लेते हैं, क्योंकि एफआईआर होगा, जेल जाएगा, उसके घर वाले जेल जाएँगे, उसके सिस्टर जेल चली जाएगी, उसकी मदर जेल चली जाएगी, ईगो पे ले लेगा, नहीं होगा सेटलमेंट। कई बार ऐसा हमने देखा है, वकील साहब हम कर लेते सेटलमेंट, लेकिन ये चूँकि मेरे फादर को जेल भिजवा दी है तो अब कुछ भी हो जाएगा, नहीं करेंगे। ईगो आ गया, उसके कारण घर का घर बर्बाद हो गया। तो इन्होंने एक स्पेशलाइज सेल बनाया अक्रॉस द स्टेट्स। आप अलग अलग स्टेट में नाम अलग अलग होगा, देख लेना। यहाँ पे दिल्ली में बोलते हैं इसको, दिल्ली में बोलते हैं सी ए डब्ल्यू सेल। इसका मतलब हुआ crime against women, C A W cell. आप अपने स्टेट में देख लीजिएगा किस नाम से जानते हैं, डायरेक्ट एफ आई आर नहीं होता है। ये क्या करती है, क्राइम अगेंस्ट वुमेन का जो सेल है ये क्या करती है, ये जब इसमें कंप्लेंट, कंप्लेंट आया वाइफ के थ्रू, तो ये क्या करेगी, समन करेगी। समन करेगी किसको, हस्बैंड को भी, वाइफ को भी, रिलेटिव को भी, plus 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 whatever so and so forth, सबको समन किया। और उसके बाद क्या किया, उसके बाद इसको काउंसलर्स होते हैं, मैरिज काउंसलर्स होते हैं, साइकोलॉजिस्ट होते हैं यहाँ पे, और वो जड़ तक जाने का प्रयास करते हैं कि कहाँ पे प्रॉब्लम है और उस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन देने का प्रयास करते हैं। जैसे मान के चलो कि एक हस्बैंड है, मेरे टाइप हस्बैंड कोई मिल गया, और मान के चलो कोई वाइफ होगी। अब भाई ये क्या कर रहा है, रात में दो बजे उठ जा रहा है, दो बजे उठ जा रहा है और लाइट ऑन कर दे रहा है और केस लॉज पढ़ना <laughs> शुरू कर दे रहा है। ठीक है, ढाई बजे रात में उठ करके लाइट ऑन करके कल जो केसेस हैं वो केस केस पढ़ना शुरू कर दे रहा है। अरे वाइफ को क्या, वो, वो वकील नहीं है, उसको लॉ लॉ का कुछ नहीं है, उसको तो चिल चाहिए, आराम से नींद पूरा होना चाहिए। ठीक है, अब इस बात पे झगड़ा हो गया मेरा और मेरी वाइफ का कि तुम कैसे ऑन कर देते हो लाइट दो बजे रात में, कोई मजाक चल रहा है क्या? तुमको जो करना ऑफिस में जितना पढ़ना पढ़ो, घर में आकर के ये सब बंद करो।
मैं बोल रहा हूँ तुम तुम मुझे बताएगी केस है कल क्लाइंट का, मजाक चल रहा है क्या? वकील है कोई सरकारी नौकरी से बाप किया किया है क्या तुम्हारा विवाह? ज्यादा दिमाग खराब करोगे जाओ यहाँ से भागो। एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं। अब ऐसे केसेस में क्या हुआ, डिस्प्यूट चली गई थाना कि जी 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 ऐसा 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 ऐसा। तो ये जो एक्सपीरियंस जो व्यक्ति हैं क्राइम अगेंस्ट वुमेन वाला जो सी ए डब्ल्यू सेल में है, वो जड़ तक जाने का प्रयास करते हैं कि भाई इनके और इनकी वाइफ में कहाँ पे डिस्प्यूट है, उसका जड़ कहाँ है, क्योंकि जड़ जब तक नहीं पता लगेगा तब तक कोई छुटकारा नहीं मिलेगा। और यदि एफ आई आर दर्ज हो जाएगी तो हम बोलेंगे अरे जाओ कर लो एफ आई आर, क्या उखाड़ लेगी कर लो, हर दिन का काम है, एक केस और सही, कोई बात नहीं, देख लेते हैं क्या कर ले कोई, हो गया घर खत्म। तो जड़ पता कर दिया कि जी वकील साहब ऐसा है, ठीक है समझ रहे हैं, एक काम करो ना, आप सोफा पर बैठ के बाहर पढ़ दिया करो यार, दो बजे रात में उठ के, क्या दिक्कत है। चार लोग एक्सपीरियंस जज साहब बोले या कोई बड़े ऑफिसर जो हैं उसमें एक्सपीरियंस या वेल विशर्स कि ठीक है बस इतनी ही बात है ना कि आपको पढ़ना है केस लॉज, कोई बात नहीं, इनको सोने दो, आप सोफा पे बैठ करके ड्राइंग रूम में पढ़ लो, क्या दिक्कत है, वहां चले जाओ। हमने बोला नहीं यार हम इस बेड पे ही बैठ करके और लाइट जला के पढ़ेंगे। अब वो हमें कन्विंस करेगा, अरे वकील साहब समझा करो इसको, सुना सोने दो यार, क्या दिक्कत है। आप इंडिविजुअलिस्टिक उसकी बात करते हो, फंडामेंटल राइट की बात करते हो, राइट टू स्लीप की बात करते हो, ये भी तो इसका ऐसे समझाएगा वो। फिर हमें लगा अरे यार मरने दो, चलो कोई बात नहीं, कल से लाइट जलाऊंगा ड्राइंग रूम में, वहां गया ऑन कर, डिस्प्यूट खत्म हो गया ना। यदि एफआईआर होता तो घर खत्म। तो इनका जो है मेन फंक्शन होता है क्या, कंसिलिएशन कराना, चीजों को सेटल कराना, इनका काम ही यही है सेटलमेंट कराना। तो ऐसे केसेस में अलग अलग स्टेट में ऐसे ही एक सेल बनाया गया है, उसको अलग अलग नाम से जान सकते हैं। दिल्ली में सी ए डब्ल्यू सेल बोलते हैं, बाकी आप अपने स्टेट में देख लीजिएगा क्या बोलते हैं, लेकिन कंसेप्ट मोर और लेस ऐसा ही होता है। यदि अब बोलोगे सर कोई बात नहीं, जेन्युइन केसेस भी तो आएंगे, सही वाले केसेस भी तो आएंगे, तो उसको भी इसी रास्ते से गुजरना पड़ेगा। तो देखो इसका यह है कि कंप्लेंट हुआ, समन हुआ, उसके बाद ये लोग बुलाए, कंप्रोमाइज करने के लिए बात किए, काउंसलिंग किए, उसके बाद भी यदि सॉल्व नहीं हुआ, in that case FIR register होता है। और ये एफआईआर तब तक नहीं रजिस्टर होगा जब डीएसपी रैंक का अधिकारी अब कर दिया, पहले तो एसएचओ कर देता था तभी भर गया था, बोल रहा है कि यार देखो डीएसपी रैंक का अधिकारी जब तक नहीं इसको ऑर्डर करेगा तो एफआईआर नहीं होगा इसमें, क्योंकि पर्पस ही है चीजों को सेटल करना।
तो इस चीज का आपको ध्यान रहे। अरेस्ट की जब बात करेंगे, इस इन केसेस में 498 ए के केसेस में जब तक डीएसपी रैंक का अधिकारी ऑर्डर नहीं करता अरेस्ट का, तब तक अरेस्ट आज के डेट में नहीं होता है, क्योंकि मिसयूज बढ़ गया है इस वजह से। तो ये रास्ता इसलिए अपनाया गया कि साहब कोई बात नहीं, इसको सेटलमेंट करेंगे, घर को हमें बचाना है। तो 498 ए का कंसेप्ट ये हो गया। और आज के डेट में जो प्रोसीजर है वो यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, वो आपको मैंने डायग्राम बना करके ये सब बता दिया कि कैसे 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 क्या सीन है। डायरेक्ट एफआईआर नहीं होता है, उसके पीछे रीजन ये है। और डीएसपी के पास जाना पड़ेगा आपको, मतलब पहले सीएडब्ल्यू सेल डीएसपी को रिपोर्ट भेजेगी कि मैंने अपना अथक प्रयास किया लेकिन इसके बावजूद भी ये सेटलमेंट नहीं हो रहा है, तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, ये रिपोर्ट बना करके आपको भेज रहा हूँ, आपको जो सही लगे कीजिए। फिर वो हो सकता है अरेस्ट का ऑर्डर करे यदि उसको लगे ऐसा, या नहीं तो नहीं। अदरवाइज नॉर्मल केसेस में जो कॉग्निजेबल इन नेचर है उसमें नॉर्मल पुलिस भी कर सकती है, लेकिन ऐसे केसेस में दिल्ली की बात कर रहा हूं, डीएसपी रैंक का अधिकारी करता है, अपने स्टेट में देख लीजिएगा जाकर के कौन करता है, किसको पावर दी गई है, ठीक है। तो इस तरीके से अब हमने समझ लिया क्या, अब हमने समझ लिया कि 498 ए का क्या है सिस्टम और कैसे हो। अब ये जो केस है 2014 का, इसमें पढ़िए क्या है। द पिट, सुन रहे हो ना तुम लोग?
अ, सर एक चीज़ पूछनी थी इसमें जो आपने सर ये जो आपने पूरा प्रोसीजर बताया ये सेल होती।
यस यस यस, ए, एक मिनट, just hold down, just hold down. 311 है लेकिन मैं तो कॉफी नहीं मंगाया हूँ। नीचे है कोई वकील साहब नीचे बैठे होंगे, ऊपर दिया ना? अरे नहीं नहीं, उसके ऊपर नहीं है, उसके ऊपर कौन बोले देने, इधर आओ। कॉफी क्या है, क्या है? दो कॉफी? अरे हम तो अकेले हैं भाई, दो कॉफी कैसे? नीचे वकील साहब नहीं है बैठे हुए? नीचे वकील साहब होंगे, यदि बोलेंगे ऊपर भी देने तो एक दे देना हमको भी, लेकिन देख लो हमने, मैंने नहीं बोला है। हाँ जी, हाँ क्वेश्चन बोलिए।
हाँ सर, तो सर ये जो पूरा प्रोसीजर आपने बताया, अ, ये एक सेल होती है, ये कंप्लेंट यहाँ जाते काउंसिल होते सर ये मतलब ये मतलब सर स्टेट्यूट में तो लिखा नहीं है, तो सर क्या ये जजमेंट के थ्रू आया है या और किसी तरीके से बना है?
हम्म यस
मतलब ये बना कैसे प्रोसीजर और दिया कहाँ है?
यस यस यस, ये ये स्टैंडिंग गाइडलाइंस है जो है ना, आ, आ, पुलिस का अपने स्टेट में देखेंगे, supreme court का गाइडलाइन है और उसी के कंप्लायंस में ये चीजें होती है, ठीक है। तो ये गाइडलाइन है, स्टेट्यूट में नहीं लिखा हुआ, ये रिसेंट डेवलपमेंट है, वो जजमेंट के थ्रू आपको पढ़ने को मिल जाएगा, ठीक है। हर चीज आप लिख नहीं सकते हैं, यदि लिखना शुरू करेंगे स्टेट्यूट इतना बड़ा हो जाएगा, इतना लेंदी हो जाएगा, जैसे हमने कॉन्स्टिट्यूशन को लेंदी बना दिया है ना, one of the lengthiest constitution of the world, हालाँकि इसका अलग मजा है, तो वो ऐसा हो जाएगा। इसलिए हर चीज को नहीं लिखा जाता है, हर चीज को लॉ स्टूडेंट क्या करते हैं, आप पढ़िए, आपका काम पढ़ना है तो जजमेंट के थ्रू, और बहुत सारे जो प्रोसीजर्स होते हैं वो रूल्स बनाए जाते हैं, उसके थ्रू आपको पता लग जाएगा ये चीज, ठीक है। लिखा नहीं मिलेगा स्टेट्यूट, ठीक है।
Okay sir.
चलिए,
अ, सर इसको मीडिएशन या प्री लिटिगेशन भी बोलते हैं क्या?
आ, है तो लगभग वैसा ही, कई मामलात में प्री लिटिगेशन जो होता है, है तो वही कंसेप्ट तो सेम ही है, आपको बोलना चाहें तो बोल सकते हैं, कोई डिफिकल्टी नहीं है, ठीक है, क्योंकि प्री लिटिगेशन का मतलब ही होता है कि वैसा कंसेप्ट जो लिटिगेशन करने से पहले हो, ठीक है। तो ये बात तो सही है कि कंसेप्ट वही है, लेकिन यहाँ पे चूँकि क्रिमिनल ऑफेंसेस इन्वॉल्व हैं तो थोड़ा सा अलग हो जाता है। नॉर्मली सिविल मैटर्स में प्री लिटिगेशन का कंसेप्ट होता है कि जी ये करो नहीं तो हम केस कर देंगे, तो चलो ठीक है पहले निपटा लो। लेकिन क्रिमिनल केसेस में ऐसे कंसेप्ट्स नहीं है, लेकिन जो, जो उसका इंटेंट है वो सेम ही है, ठीक है। तो आप चाहें बोलना तो बोल लीजिए, लेकिन क्रिमिनल केस में थोड़ा परहेज किया जाता है, क्योंकि यदि प्री लिटिगेशन होना लगे, होने लगे क्रिमिनल केसेस में तो डिफिकल्टी आ जाएगी। प्री लिटिगेशन का सिंपल सा मतलब ये हुआ कि आप लिटिगेशन नहीं करना चाहते हैं, लेकिन जब क्राइम की बात हो रही है तो फिर यहाँ पे डिफिकल्टी आ जाएगी, हालाँकि कंसेप्ट सेम है, ठीक है। सिविल केसेस में ज्यादा प्री लिटिगेशन वाला सिस्टम लागू होता है, ठीक है, जहाँ पे किसी के लाइफ का स्टेक नहीं होता है, प्रॉपर्टी का स्टेक है, तो उसको बात विचार करके निपटा लो। यदि इमेजिन कीजिए कि 376 के केसेस, पॉक्सो के केसेस, मर्डर के केसेस में प्री लिटिगेशन होने लगे तो क्या होगा? सब कुछ बिकाऊ हो जाएगा, फिर कोर्ट कचहरी बंद हो जाएगा, फिर पुलिस व्यवस्था को क्या होगा। लेकिन कंसेप्ट वही है, काम वही होता है। कहने का मतलब इस मीनिंग से यदि आप कहना चाहें तो कह सकते हैं। पढ़ें इसको, आगे बढ़े,
Yes sir.
चलिए पढ़ते हैं। First paragraph, honourable justice Chandramauli Kumar Prasad. The petitioner apprehends his arrest in a case under section 498A. अब मुझे 498 समझाने की जरूरत आपको नहीं है। Of the Indian Penal Code, so and so, so and so, and section 4 of Dowry Prohibition Act 1961. The maximum sentence provided under 498A IPC is imprisonment for a term which may extend to 3 years and fine, whereas the maximum sentence provided under section 4 of the Dowry Prohibition Act is 2 years and with fine. तो बोला कि दो ऑफेंस में ये पार्टिकुलर पिटिशनर है approach to this honourable court. The first offence is 498A of the IPC, which talks about the cruelty made by the husband and the relative thereof. And the second offense is section 4 of the Dowry Prohibition Act, जिसमें डॉरी डिमांड की बात की गई है। जो 498 है उसमें 3 साल का सजा है maximum. If the person is declared to be guilty by, by a competent court, in that scene maximum sentence 3 साल का हो सकता है, और सेक्शन 4 वाले डॉरी वाले में मैक्सिमम सेंटेंस 2 साल का हो सकता है। The petitioner happens to be the husband of respondent number 2, wife है श्वेता किरण, इनके हस्बैंड है petitioner. The marriage between the between them was solemnized on 1/7/2007. His attempt to secure anticipatory bail has failed. Arnesh Kumar so and so so and so, dated so and so, and hence he has knocked the door of this court by way of special leave petition, leave granted.
हस्बैंड के ऊपर 498 ए का केस हुआ दर्ज। उस समय ये वाला सिस्टम नहीं था कि जी आप जो है मीडिएशन पहले कराइए, मतलब सी डब्ल्यू सेल में जाइए और वहाँ पंचायत कराइए, उसके बाद ना हो तब डीएसपी जाएगा, ये सब नहीं था। तो गया, लड़की गई, औरत गई, सेक्शन 4 और फोर थ्री, फोर नाइनटी एट ए में हो गया एफआईआर। जब एफआईआर रजिस्टर हुआ तो जो ARNESH KUMAR था हस्बैंड, वो भागना शुरू कर दिया, क्योंकि ही वॉज एप्रीहेंडिंग अरेस्ट, क्योंकि this is a cognizable offence, police पकड़ लेगी तो क्या होगा, भागना शुरू किया। He approach to the lower court, lower court ने उसको डिनाई कर दिया। He approach to high court, high court ने डिनाई कर दिया। Now the person ARNESH KUMAR is before the apex court of the land asking for the anticipatory bail by way of special leave petition. और यहाँ पे कहता है कि लीव ग्रांटेड, मतलब इसके एंटिसिपेटरी बेल अलाउ कर दिया गया। क्या कंटेंट्स था इसको समझने का प्रयास करते हैं। In sum and substance, allegations leveled by the wife against the appellant is that demand of rupee a rupees 8 lakh, a Maruti car, समझ रहे हो, and air conditioner, television set, etcetera. बाप के घर से मांग के लाओ क्या 8 लाख रुपए, मारुति का एक car, air conditioner, television etcetera. नवाब हो गए हैं ये, बोल रहे लेके आने, अपने पास इनके पास औकात ही नहीं खरीदने का, क्या कर सकते। Was made by her mother-in-law and father-in-law, and when this fact was brought to the appellant notice, he supported his mother and threatened to marry another woman. अब ये तो भाई एक स्टेप आगे बढ़ गए भाई। This is mere allegation. We are not going into the truthfulness of the contents herein. इसमें एलिगेशन ये है कि इसके माँ-बाप ने कहा कि ये, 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 ये चीज लेकर के आओ, और जब ये चीज बीबी ने हस्बैंड को बताया, भाई तो अपने माँ-बाप को संभाल ले, ये मांग रही है ये सारा चीज, मजाक चल रहा है क्या? तो बोला कि तुमको देना है तो दे, नहीं तो दूसरी औरत से शादी कर लूँगा। समझ में आ गया? चलो देखते हैं। It has been alleged that she has driven out of the matrimonial home due to the non-fulfillment of the demand of dowry. And चूँकि वो डिमांड ऑफ डॉरी नहीं मिला था, मारुति का कार नहीं मिला इनको, एयर कंडीशनर नहीं मिला, गर्मी में चिलमिलाने लगे, तो इस औरत को बाहर कर दिए, भाग जाए यहाँ से, भगा दिए, ऐसा कहना है। अब सही क्या है वो आगे पता लगेगा। डिनाइंग दीज एलिगेशंस, हस्बैंड इस सारे एलिगेशंस को डिनाई कर रहा है।
Denying these allegations, the appellant preferred an application for anticipatory bail, which was earlier rejected by the learned sessions judge and thereafter the High Court. दोनों ने क्या कर दिया? रिजेक्ट कर दिया। चलो कोई बात नहीं। अब supreme court क्या कह रहा है इसको समझने का प्रयास भी करते हैं। There is a phenomenal increase in matrimonial dispute in recent years. 2014 में माननीय supreme court का ये ऑब्जर्वेशन है कि there is a phenomenal increase, drastic increase, dramatic increase in the matrimonial disputes in recent years. The institution of marriage is greatly revered in this country. Section 498A IPC was introduced with avowed object to combat the menace of harassment to a woman at the hands of the, her husband and his relatives. The fact that the section 498A IPC is a cognizable and non-bailable offense has lent it a dubious place of pride amongst the provisions that are used as a weapon, that are used as a weapon rather than shield by disgruntled wives. पत्नियों के द्वारा इसको एक हथियार के रूप में यूज किया जा रहा है, रेदर देन अ शील्ड, कि कोई मार रहा है शील्ड मतलब प्रोटेक्शन के लिए, this is use as a weapon मारने के लिए। अबे यार फोन कर करके दिमाग खराब कर दिया यार, एक मिनट रुक जाओ यार। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, बताइए सर। नजर नहीं मारी है, नजर मार लेंगे, आज छुट्टी थी तो थोड़ा किसी और काम में है, मार लेंगे। मैंने ओके लिख दिया था आपको, डोंट वरी, डोंट वरी, बिना कागज पढ़े आगे नहीं करेंगे प्रोसीड, डोंट वरी, ठीक है, ठीक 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 है सर, ओके। हाँ जी, तो weapon rather than shield by the disgruntled wives, the simplest way to harass it harass is to get a, get the husband and the relative arrested under this provision. In a quite number of cases, bedridden grandfather, ध्यान से समझिएगा, ध्यान से समझिएगा क्यों इसको बोला गया है मिसयूज। बोला कि in a quite number of cases the bedridden grandfather and grandmothers of the husband, their sisters living abroad, Bharat में नहीं है, यूएस में रहती हैं, माँ बाप बिस्तर पे हैं जो उठ ही नहीं सकते, इतना स्थिति खराब है। Even in these situations The wife lodges FIR against all of them, all of them. Bed पर से पुलिस उठा करके लेके चला जा रहा जेल। मिसयूज है और क्या है, ये मैं नहीं कर रहा हूँ, apex court of the land, इस पे विश्वास तो करना पड़ेगा, ठीक है। सिस्टर्स लिविंग अब्रॉड, दूसरे कंट्री में रह रही है, फॉर डिकेड्स आर अरेस्टेड, 40 साल से दूसरे जगह यूएस में रह रही है, एक दिन शादी अटेंड करने के लिए आ गई इनके पास, लगा दो नाम लगाओ, वारंट इशू हो गया, यूएस से आओ यहाँ, अरे कोई काम ही नहीं क्या उसके पास, यही करते रहेगी। Crime in India 2012 statistics published by the National Crime Record Bureau, Ministry of Home Affairs shows arrest of itna person all over India during the year 2012 for the offense under 498A of the IPC, 9.4 more percent more than the year 2011. 2011 से 9.4 लगभग 10% बढ़ गया। Nearly a quarter of these arrested under the, the, the those arrested under the provisions in इतना were women, महिलाओं को, सिस्टर्स को, हस्बैंड के सिस्टर्स को, which depicts that mother and sisters of the husbands were liberally included in, in, in their arrest net. Its share is 6% out of the total person arrested under the crime committed under the Indian Penal Code. It accounts to 4.5% of the total crime committed under, under, under different sections of the Penal Code, more than any other crime ex-, eh, except, excepting theft and hurt. The rate of charge sheet is in cases under 498A IPC is as high as 93.6%. तिरानवे पॉइंट छह परसेंट चार्जशीट हो रहा है, चार्जशीट फाइल कर रहा है police, while the conviction rate is only 15%. By 93, 94% में चार्जशीट हो रहा है, इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करके चार्जशीट फाइल कर दिया पुलिस ने, और मात्र 15% कन्विक्शन रेट, जिसको शायद 6 महीने के लिए, 2 महीने के लिए, साल भर के लिए, 1.5 साल के लिए, क्योंकि मैक्सिमम तो 3 साल है, फाइन लगा कर, कर ले, फाइन लगा के पनिश किया जा रहा है। तो कहाँ तिरानवे पॉइंट छह, चौरानवे परसेंट और कहाँ 15%, which is lowest across all heads, सबसे कम इसी में। मतलब ये हुआ कि फर्जी एफआईआर हो रहा है, मतलब यही हुआ कि एफआईआर हो रहा है, चार्जशीट भी हो रहा है और उसका परसेंटेज 93.6 है और कन्विक्शन मात्र 15% का हो रहा है, जो कि लोएस्ट इन ऑल हेड्स, मतलब जितने और क्राइम्स है सबसे कम है, सबसे कम में जिसको कन्विक्शन हो रहा है वो है। इसका मतलब क्या हुआ कि फर्जी एफआईआर है, गलत है, तभी तो कन्विक्शन नहीं हो रहा, वकील बचा ले जा रहा है उसको। गलत बोलेगे तो कहाँ जाएगा वकील से बच के कहाँ जाओगे, निकाल ही लेगा। एज मेनी एज इतना cases are pending trial on which on current estimate nearly इतना ही लाइकली टू रिजल्ट इन एक्विटल।
तो भैया कोर्ट का टाइम बर्बाद हो रहा है, ये सब फर्जी केस है, ऐसा कहना है कोर्ट का। Arrest being humiliation curtails freedom and cast scare forever. कहता है कि अरेस्ट बीइंग ह्यूमिलिएशन, यदि मुझे अभी आप पुलिस आया और अरेस्ट करके चला जाए, ह्यूमिलिएशन होगा। Arrest being humiliation curtails freedom, मेरे फ्रीडम को, मेरे क्लास लेने का मेरा जो फ्रीडम है 19 के तहत मैं पढ़ा रहा हूं आपको। कल तो संडे है, परसों मैं कोर्ट में अपियर होऊंगा as a counsel as per the Advocates Act and also under the Article 19(1) C के तहत, जिसमें प्रोफेशन की बात करता है। ये तो कर्टेल हो गया ना। यदि मुझे कोई अरेस्ट कर लिया, कोई फर्जी कंप्लेंट कर दिया, मुझे अरेस्ट कर लिया, तो ये तो, ये तो, ये तो मेरे, मेरे फ्रीडम का हनन हो गया। इसीलिए वकीलों को आप वकील के अगेंस्ट करके देखो एफआईआर, अरेस्ट नहीं होगा, बार काउंसिल से परमिशन लेना पड़ेगा ताकि सत्यता को जांच किया जाए कि क्या है। यदि मुझे अरेस्ट कर दिया जाए, कल में परसों मेरे 5 केसेस हैं, वो सफर कर जाएंगे, कैसे होगा काम? यही सब कारण है। तो ये अरेस्ट के बारे में बता रहा है कि arrest being humiliation curtails freedom and cast scare forever. Law maker know it, so also the police. Law maker को पता है और पुलिस को ये बात पता है। There is a battle between the law maker and the police, and it seems that the police has not learned its lesson. The lesson implicit and embodied in CRPC, it has not come out of its colonial image despite 6 decades of independence. Police के बारे में बोल रहा है कि जो अनाप शनाप तुम पकड़ रहे हो ना, किसी को अरेस्ट कर रहे हो, अभी भी कॉलोनी, कॉलोनियल इमेज है तुम्हारे दिमाग में। 6 दशक बाद भी तुम, आजादी के 6 दशक बाद भी तुमको समझ में नहीं आ रहा है। It is largely considered as a tool of harassment, oppression and surely not considered a friend of public. The need for caution in exercise of the drastic power of arrest has been emphasized time and again by the courts, but has not yielded desired result. कई बार कोर्ट ने बताया कि भाई ऐसे अरेस्ट मत किया करो, बट इसका कोई असर नहीं दिख रहा है। Power to arrest greatly contributes to its arrogance, so also the failure of the magistracy to check it. और अल्टीमेटली पुलिस तो जिम्मेदार है ही, कहीं ना कहीं मजिस्ट्रेट भी जिम्मेदार है जो अरेस्ट को मैकेनिकल वे में कर रहा है, अलाउ कर दे रहा है, उसको ऑब्जेक्ट नहीं कर रहा है। Now only this, the power of the arrest is one of the lucrative sources of the police corruption. और पुलिस करप्शन का सबसे ल्यूक्रेटिव सोर्स यदि कुछ है तो पावर टू अरेस्ट है, क्योंकि यही पावर को दिखा करके, डरा करके लोगों से ये हेफ्टी अमाउंट वसूल करते। The, the attitude to arrest first and then proceed with the rest of the, of the of the, uh, dis, despicable It has become a handy tool to the police officer who lacks sensitivity or act with oblique motive. इसका इरादा गलत है और गलत तरीके से ये क्या करते हैं, ये अरेस्ट करते हैं। लॉ कमीशन के बारे में बात कर रहा है कि लॉ कमीशन ने इसके बारे में बात किया, अरेस्ट के बारे में बात किया कि अरेस्ट किस तरीके से मैकेनिकल तरीके से हो रहा है। Law commission, law commission, police commission and this court in a large number of judgments emphasize the need to maintain a balance between the individual liberty and societal order while exercising the power of arrest. Police officers make arrest as they believe that they possess the power to do so. Power होना एक बात है, उसका यूज होना दूसरी बात है। पावर को बहुत स्पेरिंगली यूज करना चाहिए, ध्यान से यूज करना चाहिए। As the arrest, arrest curtails freedom, brings humiliation and casts scare forever, we feel differently. बोल रहा कि पुलिस जो है अलग तरीके से कर रहा है काम, जो कि गलत है। क्योंकि arrest curtail freedom, brings humiliation and cast scare forever, हमेशा के लिए एक धब्बा छोड़ देता है। वी मतलब जो लीगल फ्रेटर्निटी है वो डिफरेंटली थिंक करते हैं इस पर्टिकुलर अरेस्ट को लेकर। We believe that no arrest should be made only because the offense is non-cognizable and non-bailable and cognizable and therefore lawful for the police officer to do so. क्या कह रहा है? We believe मतलब कोर्ट का ये मानना है, पुलिस क्या मान रही है उसको छोड़िए, कोर्ट किस तरीके से मानती है, ये कह रहा है कि we believe that no arrest should be made only because the offense is non-bailable and cognizable and therefore lawful for the police officer to do so. The existence of the power to arrest is one thing, the justification for the exercise of it is quite another. देखो बहुत इंपॉर्टेंट बात है, यही सब बात तो आर्गुमेंट में होता है, और क्या होता है, यही सब होता है। मजिस्ट्रेट को समझाना पड़ता है क्योंकि वो पढ़ के नहीं आते हैं। आप लोग कहीं जज बन जाएंगे तो आपको पता रहेगा सर ने पढ़ाया था, अदरवाइज हवाबाजी करेंगे उनको समझ में आएगा ना। तो हम लोग क्या करते हैं, पढ़ाते हैं, अरे साहब देखो इधर है, यहाँ है लिखा हुआ कि power to arrest is one thing but justification of the arrest is another thing. दोनों को हमें बैलेंस करना पड़ेगा। You cannot take this plea that since this particular offense is cognizable in nature, non-bailable in nature, therefore I have power to arrest. ये आर्गुमेंट लेगा पुलिस, लेता ही है। तो फिर आप कहेंगे कि even though you have this power to arrest, then the having power to arrest is one thing and justification of the same is another. Power है इसका मतलब सारे केसेस में अरेस्ट नहीं कर दोगे। You should use your own mind, and if you will not use, then this court, at least this court, the judicial forum should use its mind, judicial mind, to grant the bail to the petitioners, to the applicant who are approaching them.
तो वही कह रहा है we believe that no arrest should be made only because the offence is non bailable and cognizable and therefore lawful for the police officer to do so. The existence of the power of arrest is one thing, the justification for exercise of the quite another. Apart from the power to arrest, the police officer must be able to justify the reason thereof that why this arrest was made. Justif- justification होना चाहिए। No arrest can be made in a routine manner. Routine manner में कोई अरेस्ट नहीं, नहीं होना चाहिए। On a mere allegation of commission of an offense made against a person, it would be prudent and wise for the police officer that no arrest is made without a reasonable satisfaction reached after some investigation as to the genuineness of the allegations. Despite this legal position, the legislature did not find any improvement. Number of arrests have not decreased. Ultimately, Parliament had to intervene, and on the recommendation of the 77th 177 report of the Law Commission submitted in year 2001, Section 41 of the Code of the Criminal Procedure CRPC in the present form came to be enacted. और चूंकि इस तरीके से मैकेनिकल रैम्पेंट अरेस्ट हो रहा था, इसीलिए पार्लियामेंट को एक नया प्रोविजन जोड़ना पड़ा सीआरपीसी में, which is called, which is known as section 41 of the code, code of criminal procedure, जो कहता है कि भाई आप मैकेनिकल वे में अरेस्ट नहीं कर सकते हैं। अरेस्ट हाउ मेड, किस तरीके से अरेस्ट होता है, किन हालात में कर सकते हैं, किन केसेस में आपको नोटिस सर्व करना है, ये क्यों हुआ, because of this, these reasons, जहां पे पुलिस बेलगाम हो गई थी despite several orders of the Supreme Court. जब supreme court ने उसको पकड़ा सही से, डीजीपी वगैरह को जब कॉल करना शुरू किया और उसको टाइट किया, तब जाकर के ये सारे पार्लियामेंट वाले जो है ना एक्शन में आए और ऐसे प्रोविजंस को लाए, क्योंकि उनको भी समझ में आ गया कि अब हम पकड़ेंगे और, और, और मजिस्ट्रेट साहब बेल दे देंगे तो फिर मेरा जो पुलिस का जो, जो, जो जिस खर्चे पे पुलिस कर रही हो तो यूजलेस हो गई ना अल्टीमेटली, तो कोई फायदा नहीं। ठीक है। It is interesting to note that such a recommendation was made by the Law Commission in one fifty one, uh, fifty-two second and one fifty-fourth report submitted as back in the year 1994 में सबमिट किया था लॉ कमीशन ने, और उसको छह साल लगा दिया। छह साल में एक सौ सतहत्तर, सतहत्तर रिपोर्ट आया, उसके बाद जाकर के जो है ये जोड़ा गया 41 वाला। The value of the proportionality premeditates the amending relating to the arrest. As the offense which with which we are concerned in the present appeal provides for a maximum punishment of imprisonment which may extend to 7 years and fine, section 41, 41 1b CRPC which is relevant for the purpose as read follows. अब देखो इसमें यह कर रहा है कि देखो आज जो हम बात कर रहे हैं, जिस केस की बात कर रहे हैं, उसमें maximum punishment imprisonment which may extend to 7 years, 498 वाले में ऐसा है क्या 3 साल है 5 साल है?
थ्री ईयर यहाँ लिखा हुआ,
सर तीन साल है।
सर आपने तो तीन साल करवाया था सर, तीन साल ही है।
तीन साल है, हो सकता है कोई अमेंडमेंट,
यस सर।
सर हो सकता है उसमें एडिशनल प्रोविजंस इन्वॉल्व हो।
सर उसमें डाउरी भी ऐड है ना इसलिए
एक मिनट देख,
डाउरी भी है।
डाउरी पच्चीस।
नहीं दौरी यदि एडेड है तब भी तीन दो पाँच ही तो होगा। एक बार देख लेना कि अभी कुछ अमेंड हुआ है, यदि सात साल का है तो हो सकता है।
हो सकता है बिहार में कोई स्टेट अमेंडमेंट हो।
हाँ सर।
नहीं नहीं आ,
कॉग्निजेबल ऑफेंस के लिए सर मतलब सेवन इयर्स ही है।
नहीं नहीं ऐसा नहीं, ऐसा कोई वो नहीं है, ऐसा कोई नहीं है, जस्ट होल्ड डाउन भाई। इसमें थ्री ईयर ही है, उसमें लगता है जज साहब गलती कर दिए क्या, ठीक है। सात साल extend to three years and shall also be liable fine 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 three years ही है यार ये इसमें तो। एनीवे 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 आप समझ गया क्यों है ऐसा, ठीक है, मैं मैं एक्सप्लेन करता हूँ। देखो क्या बोल रहा है कि as the offence with which we are concerned in the present appeal provides for a maximum punishment of the imprisonment which may extend to seven years and fine. अब ऐसा लिखा गया है, एनीवे देख लेंगे एक बार 498 में बढ़ाया गया है क्या punishment. Section 41 1 B CrPC which is relevant for the purpose reads as follows. क्या है 41 पढ़ते हैं। When police may arrest without warrant, any police officer may without an order from the magistrate and without a warrant arrest any person. B क्या है, against whom a reasonable complaint has been made or credible information has been received or reasonable suspicion exists that he has committed a cognizable offense punishable with imprisonment for a term which may be less than 7 years or which may extend to 7 years, whether with or without fine, if the following conditions are satisfied, namely so and so, so and so, so and so. इसको छोड़ दो, मतलब ये हुआ 41। अब ये कहता है कि यदि कोई पनिशमेंट, यदि कोई ऐसा ऑफेंस है जिसका कमीशन हुआ है और उसमें यदि पनिशमेंट अप टू सेवन इयर्स है, तो भैया अप टू सेवन इयर्स में आप मैकेनिकल अरेस्ट नहीं कर सकते हैं, आप नोटिस सर्व कीजिए। यदि सात साल से कम का है तो क्या है कि आप अरेस्ट तभी कर सकते हैं जब police officer is satisfied that such arrest is necessary, जब बहुत जरूरी है तभी कर सकते हैं। To prevent such person from committing any further offence तभी कर सकते हैं। For proper investigation of the offence तभी कर सकते हैं। To prevent such person from causing the evidence of the offence to disappear or tampering with the evidence in any manner तभी आप कर सकते हैं। To prevent such person from making any inducement, threat or promise to any person acquainted with the facts of this case so as to dissuade him from disclosing such facts to the court or to police officer तभी कर सकते हैं। और as unless such person is arrested, his presence in the court wherever required cannot be ensured तभी कर सकते हैं। And the police officer shall record while making such arrest his reason in writing.
तो वो देखो समराइज में कर देता हूं क्या है। कहता है कि देखो आपके पास पावर है अरेस्ट करने का यदि कोई ऑफेंस कॉग्निजेबल इन नेचर है, लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि after the event of 41A, 41 and 41A of the CrPC, ये क्लियर हो गया कि ऐसा ऑफेंस जिसमें पनिशमेंट अप टू सेवन इयर्स है उसमें आप मैकेनिकल वे में अरेस्ट नहीं कर सकते हैं, आपको नोटिस देना पड़ेगा। उसके बावजूद भी ये अरेस्ट किया जा सकता है यदि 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 ये सब कंडीशंस फुलफिल हो जाएंगे, तब सात साल से नीचे वाला जो है वो भी अरेस्ट हो सकता है, लेकिन मैकेनिकल वे में आप नहीं करते हैं। इसीलिए अभी जो मैंने बताया दिल्ली में यह है कि जब तक डीसीपी रैंक का अधिकारी नहीं परमिशन देता है तब तक अरेस्ट नहीं होता है, ताकि मैकेनिकल वे में अरेस्ट नहीं हो। उसी पे एक एक एक्चुअली ना चेक है, ठीक है। तो बोल रहा है कि इवन सात साल पहले तो ये बोला कि भाई सात साल तक यदि कोई ऑफेंस जिसमें पनिशमेंट है उसको तो आप अरेस्ट ही नहीं कर सकते हैं। फिर कहता है कि चलो यदि कोई जरूरत पड़ गया अरेस्ट करने का, even if the punishment prescribed in that particular provision of law is up to seven years, यदि फिर भी अरेस्ट यदि करना हो तो ये चीज फुलफिल होना चाहिए कि ये बहुत डेंजरस हो, उसको अरेस्ट नहीं करेंगे तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा, और उसको लिखोगे तुम कि इसलिए वो लिखोगे कि I am aware of the provision of 41 and 41A of the CrPC which clearly says that the police should not arrest a person in a mechanical way, but in the present fact and circumstances this is the reason why I am arresting this person. वो रिटन में आपको क्या करना पड़ेगा, रीजनिंग इन राइटिंग यहां लिखना पड़ेगा और उसके बाद ही कर सकते हैं। तो अल्टीमेटली क्या हुआ, ये जो 41 और 41A जो है ये चेक कर रहा है, चेक कर रहा है कि मैकेनिकल अरेस्ट नहीं हो, इस पे पाबंदी लगे। ये एक चेक मैकेनिज्म है जिसमें अब क्या हो रहा है कि अरेस्ट को बहुत सोच समझ करके पुलिस अब कर रही है। ये बात समझ में आई आपको या नहीं आई, एक बार कंफर्म कीजिए।
आ गई सर।
आ गई? यहां तक कोई दिक्कत?
Yes sir.
यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है ना?
No sir.
चलिए आगे बढ़ते हैं। From the plain reading of the aforesaid provision, it is evident that the person accused of an offense punishable with imprisonment for a term which may be less than seven years or which may extend to seven years with or without fine cannot be arrested by the police officer only on his satisfaction that such person had committed the offense punishable as aforesaid. A police officer before arrest in such cases has to be further satisfied that such arrest is necessary to prevent such person from committing any further offense or for proper investigation of the case or to prevent the accused from causing the evidence of the offense to disappear or tampering with such evidence as in any manner or to prevent such person from making any inducement, threat or promise to a witness so as to dissuade him from dis- disclosing such fact to the court or the police officer, uh, police officer, or unless such arrest, such accused person is arrested, his presence in the court whenever required cannot be ensured. तो ये सब कंडीशंस होगा तभी उसको अरेस्ट कर सकते हैं। यदि ऑफेंस ऐसा है जिसमें पनिशमेंट अप टू सेवन इयर्स है, तभी ये सब कंडीशन फुलफिल होगा तभी। These are the conclusions which, which one may reach based on fact. और यदि इनमें से कोई रीजन है तो पुलिस ऑफिसर क्या करेगा, पुलिस ऑफिसर उसको रिटर्न राइट करेगा, उसको रिटर्न डाउन उसको करना पड़ेगा, रि-, लिखना पड़ेगा। ऐसा नहीं अपनी मर्जी से कि ऐसा था ऐसा, no, you have to write it down. ठीक है। The law mandates that the, the police officer so, uh, to state that the fact and record the reasoning, reasons of writing which led him to come to the conclusion covered by any of the provisions aforesaid while making such arrest. The law further requires the police officer to record the reasons in writing for not making the arrest. Re-, arrest कर रहा है इसके भी रीजंस लिखो, नहीं कर रहे हो उसके भी रीजंस लिखो। बस ये है कि यदि सात साल तक है पनिशमेंट, ऐसा ऑफेंस है तो आपको नोटिस देना है, नोटिस नहीं देना रह चाह रहे हो उसका भी रीजनिंग दो, नोटिस यदि दे रहे हो तो उसका भी रीजनिंग दो। ये चीज आपको करना पड़ेगा। मतलब कुल मिला के हुआ कि मैकेनिकल जो काम आप कर रहे थे कि कॉग्निजेबल है तो पकड़ के जेल में डाल दिया, ये नहीं चलेगा। रीजनिंग देने की बात आएगी तो दिमाग पे प्रेशर डालना पड़ेगा, और दिमाग पे जब प्रेशर डालोगे तो आपको लिखना पड़ेगा, और लिखोगे तो सोचोगे कहाँ फंसेंगे, इससे अच्छा इसको अरेस्ट ही ना करें। तो अल्टीमेटली अननेसेसरी व्यक्ति जिनको अरेस्ट नहीं होना है उसको अरेस्ट नहीं करो। कुल मिलाकर के इतना करने के बाद अब ये कोर्ट का डायरेक्शन है तब ऐसा हो रहा है। फिर अगला पैराग्राफ कहता है, क्या कहता है, in pith and core. Pith and core मतलब होता है कि क्रक्स ऑफ द मैटर। देखो कई बार आपको लीगल, लीगल लैंग्वेज जरूरी होता जाना। अब क्रक्स ऑफ द मैटर कोई नॉर्मल इंग्लिश वाला भी कर देगा, लेकिन लिखेंगे पिथ एंड कोर, एक थ्योरी है कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ में पढ़ाया जाता है, वहीं से ही उठाया है, ठीक है। एनीवे उसको छोड़ते हैं। In pith and core the police officer before arrest must put a question to himself. अपने आप एक क्वेश्चन पूछे कि वाई अरेस्ट, अरेस्ट क्यों, इज इट रियली रिक्वायर्ड, क्या यह सही में जरूरी है, what purpose, what purpose it will serve, क्या पर्पस सर्व करेगा, व्हाट ऑब्जेक्ट इट विल अचीव, क्या अचीव करेगा। It is only after these questions are addressed and one or the other conditions as enumerated above is satisfied, the power of arrest needs to be exercised.
In fine, before arrest, first the police officer should have reason to believe on the basis of the information and material that are accused that the accused has committed the offense. Apart from this, the police officer has to be satisfied rather that the arrest is necessary for one or the more purpose envisaged by the subsection so and so, so and so, so and so. मतलब 41 और 41A आने के बाद आप मैकेनिकल तरीके से अरेस्ट नहीं करेंगे, और यदि कर देते हैं तो इन वायलेशन ऑफ 41A और 41 आपको बहुत बहुत लताड़ पड़ेगी कोर्ट से। तो ऐसे इस प्रोविजन आने के बाद, इन प्रोविजन के आने के बाद अरेस्ट मैकेनिकल जो अरेस्ट होता था छोटे-छोटे मैटर्स में, वो अरेस्ट कम गए। फिर कहता है कि an accused arrested without warrant by the police has the constitutional right under article four, article 22 sub clause 2 of the Constitution of India and section 57 of the CRPC to be produced before the magistrate without necessary unnecessary delay and in no circumstances beyond 24 hours, excluding the time necessary for the journey. बोला कि ये तो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है और यदि अरेस्ट आप मैकेनिकल वे में करेंगे तो even this is a scare on the fundamental rights of the person as well. तो आपको रीजनिंग देना पड़ेगा ऐसे मैकेनिकली, इस सिर्फ इस लॉजिक से कि चूँकि ये मैटर कॉग्निजेबल है हम इसको जेल में बंद कर देंगे। नहीं, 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 you have to use your own mind. Police officer हो तो अपना दिमाग चलाओ और यदि जरूरत सही में हो तभी करो, अदरवाइज स्टेट का जो एक्सचेकर है उस पर फालतू पैसे बर्बाद करके कोई फायदा नहीं, क्योंकि अरेस्ट करते हो फिर मजिस्ट्रेट के पास ले जाते हो, फिर कागजात होता है, बहुत पैसे खर्च होते हैं, बहुत टाइम वेस्ट होता है, कोर्ट का टाइम वेस्ट होता है। ये नहीं करना, ये सब फिल्टर आउट कर दो। During the course of investigation of the case, an accused can be can be kept in detention beyond a period of 24 hours only when it is authorized by the magistrate in exercise of the power under one seventy, uh, 167 of the CRPC. The power to authorize detention is very solemn function. देखो मजिस्ट्रेट का रोल यहाँ पे आता है, जुडिशियल मजिस्ट्रेट का रोल यहाँ पे आता है, इसीलिए कहा जाता है कि आपके पास कलम का पावर है, बस साइन करना है, बस आपके पास 24 घंटे में लाया, आपको लगा कि नहीं अरेस्ट जरूरी नहीं है, बोला रिलीज करो इसको, रिलीज करो, this arrest is not required. I think, ऐसा ही लिखता है जज, I think this court thinks that this arrest is mechanical, this arrest has been made by the police officer in a mechanical, mechanical manner and in contravention of the provisions of 41 and 41A of the CRPC, and therefore I think to release this person on bail, so and so, so and so amount. खत्म हो गया, तू पकड़ के लाओ मैं छोड़ दूँगा, पकड़ते रहो।
मेरा पावर अलग है, तेरा डीएसपी, तेरा एसपी, तेरा डीजीपी मुझे नहीं बोल सकता तुम क्यों छोड़ दिया, मर्जी है मेरी मर्जी है। पावर डिवीजन है, मजा आता है इस कुर्सी पे बैठ के, ठीक है। The power of the power to authorize detention is a very solemn function. It affects the liberty and freedom of the citizens and needs to exercise with great care and caution. Our experience tells us, supreme court कह रहा है, आवर एक्सपीरियंस, जो जज वहाँ बैठे हुए हैं, 40 साल का प्रैक्टिस है, उसके बाद वहाँ गए, बोले our experience tells us that it is not exercise with the serious seriousness deserve, जो सीरियसनेस से होना चाहिए। मजिस्ट्रेट भी नहीं, नहीं कर रहा ये काम। In many of the cases detention is authorized in a routine manner, casual and cavalier manner. Magistrate को भी जो है ना टाइट कर दिया कि भाई तुम्हारे पास जब केसेस आए तो ध्यान रखना, ऐसा नहीं होता है। आप जिस कुर्सी पे बैठे हैं वो जुडिशियल कुर्सी है, मजाक नहीं है। आपके ऊपर फिर कोई नहीं है। आप एक बार ऑर्डर कर देते हो तो फिर कुछ नहीं हो सकता है, फिर उसको दूसरे कोर्ट में भागना पड़ेगा, दूसरे तीसरे में भागना पड़ेगा। बेचारा गरीब आदमी तो ऐसे पीस जाएगा, उसके पास पैसा ही नहीं, कहाँ जाएगा वो। तो जो कुर्सी पे बैठ करके तुम जो है ना खाली कलम चलाते हो, एक बार सैल्यूट मार दिया पुलिस वाला, फिर कलम चला दिया, हाँ ले जाओ। एक बार एक केस आया था साउथ में, मुझे ध्यान है, उसका कस्टोडियल डेथ हो गया था, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, लेकिन क्रिश्चियन थे वो, इतना पता है। उसमें मजिस्ट्रेट साहब क्या हुआ कि 24 घंटे में जो होता है ना कि मजिस्ट्रेट के पास ले जाना होता है, मजिस्ट्रेट साहब के पास ले तो गया उनके घर पे, मजिस्ट्रेट साहब ऊपर थे, बस दिखा दिया साहब ले आया, हाथ लिखा दिया, हाथ हिला दिया, हाँ ठीक है ले जाओ जेल में, मार दिया उसको, कस्टोडियल डेथ हुआ था। बहुत हाईलाइटेड था ये केस, स्प्रिंग्स या कुछ ऐसे करके नाम था उसका, क्या नाम था यार, भूल गया कुछ, अम, आ, अभी सर्च करो यार, क्या नाम था उसका, case of custodial death of,
DK Basu sir.
नहीं नहीं नहीं, डेथ इन साउथ, नाम भूल गया यार उसका, क्या नाम था, ये, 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 ये फिनिक्स, ये वाला था, ये था, ये था, ये देखो क्या है, were picked up for inquiry Tamil Nadu police in so and so, so and so alleging violation of Indian government इतना lockdown in uh, according to police the, the, the duo has been alleged keeping the, the mobile accessories shop open beyond permissible courts इतना इतना FIR was lodged इतना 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 taken custody. However, CBI in charge sheet claimed there was no no violation of lockdown rules. They were sexually assaulted and tortured by the police.
while in custody, leading to their death. On इतना इतना 2020, Bennix fell ill and was moved to so and so hospital where he died later that today. The following इतना इतना day father also died. दोनों the, the custodial death of the two men in the Tamil Nadu इतना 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 massive outrage in the state of the police brutality. अभी थोड़े दिन पहले हुआ ये, और इसमें मजिस्ट्रेट का गलती था, इसमें मजिस्ट्रेट का गलती था भैया, इसमें मजिस्ट्रेट का गलती था, कहीं ये भी लिखा होगा, देख लेना आप, ठीक है। इसमें मजिस्ट्रेट का काम था वहाँ बैठ करके तहकीकात करना, पूछना उससे, छत पर से हाथ हिला दिया, साहब ले आए, तो बोला हाँ ठीक है ले जाओ ले जाओ। अबे तुम्हारा काम क्या है, क्या काम है? जैसे अभी माननीय कलकत्ता हाईकोर्ट कल मैंने एक, एक, एक स्मॉल शॉर्ट्स बनाया था, उस पर लड़कियों के लिए बोल दिया कि भाई तुम सेक्सुअल इंटरकोर्स करती हो सेक्सुअल प्लेजर के लिए जस्ट फॉर 2 मिनट्स, और तुम्हारा नाम खराब होता है सोसाइटी में। अरे भाई तुम पंडित थोड़ी हो, यहाँ प्रीचिंग करने के लिए थोड़ी आए हो, तुम्हारा काम LAW पे काम करना, LAW पे काम करो और उसके बाद चलते बनो। क्या करना नहीं करना वो, वो जनता को पता है, देखना जजमेंट पढ़ना। तो ऐसे ये क्या होता है, कुछ ऐसे केसेस हैं जहाँ पर जजेस भी कहाँ से आते हैं, हमारे और आपके जैसे लोग हैं, कहाँ से आते हैं, कुछ बेवकूफ जजेस भी बनते हैं, ऐसा थोड़ी है। कुछ दिन पहले एक, एक जजमेंट आ गया, स्किन टू स्किन, भाई स्किन टू स्किन इंटरकोर्स होगा, टच होगा तभी सेक्सुअल इंटरकोर्स होगा। अरे बेवकूफ, गजब बेवकूफी कर रहे हो। तो कहने का ये मतलब हुआ है कि ऐसा थोड़ी है कि जज कुर्सी पे बैठ करके सारे लोग एकदम बहुत रिस्पॉन्सिबल हैं, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ भी एक से एक मैकेनिकल लोग हैं काम करने वाले। एंड, uh, यही रीजन है कि, uh, माननीय supreme court का यहाँ पे बहुत, uh, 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 सीरियस एलिगेशंस है with respect to the judicial services, judice, judice, judiciary, uh, judicial officers. ये कह रहा है कि it affects the liberty of the freedom and citizens and needs to exercise with great care and caution. Our experience tells us that it is not exercised with the seriousness it deserves. Serious नहीं है, it means what? Even the judicial officers are not serious while dealing with arrest of the citizen. इसका मतलब तो यही हुआ, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे क्या किया गया है, अरेस्ट को लेकर के बात की गई है कि भाई आपको थोड़ा सीरियस हो जाना पड़ेगा, अदरवाइज ऐसे काम नहीं होगा मैकेनिकल वे में जो आप काम कर रहे हैं। Before a magistrate authorized detention under section 177 CRPC, 67 CRPC, it has to be first satisfied that the arrest made is legal and in accordance with the law, and all the constitutional rights of the person arrested are satisfied. If the arrest affects, affect, effected by the police officer does not satisfy the requirement of section 41 of the code, magistrate is duty bound not to authorize, बोलो इसको छोड़ो अभी, his further detention and release the accused.
In other words, when <clears throat> an accused is produced before the magistrate, the police officer effecting the arrest is required to furnish the, uh, to furnish the magistrate the facts, reasons, and the conclusions of the arrest, and the magistrate in turn is to satisfy that the condition precedent for arrest under section 41 CRPC has been satisfied, and it is only thereafter that he will authorize the detention of any person, an accused. तो भाई ये मजिस्ट्रेट का भी गलती है, जो मैकेनिकल बस सैल्यूट मार दिया पुलिस वाला तो सोचा बहुत बड़ा हो गया भाई। ऐसा नहीं है, आपका काम बहुत बड़ा है, बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इतना आसान नहीं है। You are not an executive, executive की तरह आप नहीं काम कर सकते हैं, आपकी जिम्मेदारी बहुत है, बहुत पावर है आपके पास, और यदि पावर है तो आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ जाता है, और रिस्पॉन्सिबिलिटी तभी बढ़ेगा जब आप इस काम को करें। जो फिनिक्स वाला डेथ हुआ था बाप बेटे का, उसमें मजिस्ट्रेट की गलती थी, क्योंकि यदि वो देख लेता, उसके कंडीशंस को पूछ लेता कि बेटा कोई मारा है क्या तुम्हें, वो बंदा बच जाता। लेकिन उसके बाद उसको आधा मारा तो पहले ही था, बाकी उसके बाद मार दिया जाके। तो ये तो जज की गलती है, लेकिन जज इम्यून है, उसको कुछ कर नहीं सकते आप, इम्यूनिटी है, लॉ प्रोवाइड करता है, क्या करेंगे? तो कोई बात नहीं, बट वही है कि देश के जनता का यदि भरोसा है जजेस पे, कोर्ट्स पे, तो भरोसा कायम रहने के लिए जरूरी है कि आप उस प्रयास को कायम रखें। The magistrate before authorizing detention will record his own satisfaction, maybe in brief, but the said facts must reflect from his order. It shall never be based upon the ipse dixit of the police officer. For example, ipse dixit में मनगढ़ंत बात. In case of police officer consider the arrest is necessary to prevent such person from committing any further offense or for proper, proper investigation of the case or for preventing an accused from tampering with the evidence or making inducement, etc. The police officer shall furnish to the magistrate the facts, the reasoning, the reasons, the matter and material on the basis of which the police officer had reached this conclusion. ऐसा नहीं कि सिर्फ ये लिख दे पुलिस वाला कि जी डर है कि एविडेंस को तोड़ मोड़ करेगा, तो पूछेगा जज कि भैया तुम कहाँ से पहुँच गए इस कंक्लूजन पे, वेयर इज द डॉक्यूमेंट, कहाँ है, ऐसा क्या है material on record, just, just bring to me, देखेंगे। और नहीं लगेगा बोले छोड़ो इसको, मजाक चल रहा है क्या। Those shall be perused by the magistrate while authorizing the detention, and only after recording his, his satisfaction in writing that the magistrate will authorize the detention of the accused. तो ये सारी चीजें जो है वो किताब पे लिखा हुआ है, लेकिन कई बार जस्टिस चंद्रचूड़ कहते हैं कि भाई कॉन्स्टिट्यूशन कितना भी अच्छा बना लो, इससे काम नहीं चलेगा, काम उससे चलेगा कि इसका इम्प्लीमेंटेशन जो है कितना सही हो रहा है, इसको इम्प्लीमेंट करने वाला जो है कितना सजग है, कितना रिस्पॉन्सिबल है, तभी हो पाएगा, अदरवाइज ये चीजें नहीं हो पाएगी।
In fine with, with when a suspect is arrested and produced before the magistrate for authorizing detention, the magistrate has to address the question whether a specific reason have been recorded for arrest, and if so, prima facie those reasons are relevant. And secondly, the reasonable conclusion could at all be reached by the police officer that one or other conditions stated above, above are attracted. To this limited extent, the magistrate will make judicial scrutiny. Judicial scrutiny करनी चाहिए, अब नहीं करते हैं, वो भी अपना घुसखोरी करते हैं। घुसखोरी हुआ एक तरीके से कि अपना whatever legal duty has been impose upon you, you are not following it. ये भी तो वही हो गया एक तरीके, पैसे नहीं ले रहे हो आप, लेकिन काम तो वही है ultimately. Under provision 41A CRPC aim to avoid unnecessary arrest or threat of arrest looming large on the accused requires to be to be vitalized. Section 41A as inserted by the section 6 of the Criminal Procedure Amendment Act इतना which is relevant in the context. और 41A के बारे में ऑलरेडी पढ़ाया हमें आपको, जो कि बताता है कि अरेस्ट किस तरीके से <clears throat> आप नहीं कर सकते, मैकेनिकल वे में नहीं कर सकते हैं। सात साल वाला जो सीन है ये है, ड्यूटी क्या क्या है वो है, जो है नोटिस आप देंगे, नोटिस यदि नहीं करेगा, यदि कंप्लाई कर रहा है तो अरेस्ट नहीं करेंगे, नोटिस यदि दिए वो नहीं आया, फिर दिए फिर भी नहीं आया, तब जाके अरेस्ट कर लो। ये सब 41A बताता है। ये कंडीशंस 41 में दिया गया है कि police officer is duty bound to serve a notice for the appearance of the accused in the police station if the offences which are punishable within 7 years, up to 7 years, सात साल के कम का पनिशमेंट है तो भैया आप डायरेक्ट अरेस्ट नहीं करेंगे, एक नोटिस देंगे, notice to appear before the police. यदि वो नहीं आता है उस समय, उस डेट, उस टाइम पे, जिस जो टाइम नोटिस में लिखा हुआ है, only in violation of those, those, uh, uh, conditions you can arrest that person. ये 41 ए का ये कंडीशन है। तो अल्टीमेटली इस पार्टिकुलर केस में यही किया गया है कि जो, अरे माइक ऑफ करो भाई, माइक ऑफ करो, ठीक है। तो इस तरीके से आप अरेस्ट तभी कर सकते हैं जब वो बहुत ही ज्यादा जरूरी है। यदि जरूरी नहीं है तो आप अरेस्ट नहीं कर सकते हैं। Our endeavors in this judgment is to ensure that the police officer do not arrest the accused unnecessarily and magistrate do not authorize detention casually and mechanically. In order to ensure that ensure we have we, uh, what we have observed above, we give the following directions. और ये directions दिए गए हैं। क्या है directions? All the state government in to instruct the police officer not automatically arrest when a case under 498 IPC is registered, but to satisfy themselves about the necessity for arrest under the under the parameters laid down above following the section 41.
आप लोग बोल रहे थे कि जी कहाँ लिखा हुआ, लो लिखा हुआ कि 41 के केसेस में डायरेक्ट अरेस्ट नहीं कर सकते। आप अपना LAW बनाइए, स्टेट गवर्नमेंट को बोल दिया तो LAW बनाओ अपना, बस इसी का ध्यान रखना कि डायरेक्ट अरेस्ट ना हो। तो अलग अलग, इसलिए तो मैंने कहा कि अलग अलग नाम से आपके स्टेट में होगा, देख लीजिएगा, लेकिन मोर और लेस जो फंक्शन है वो सेम है। तो ये फंक्शन है, डायरेक्शन यहाँ है, supreme court का डायरेक्शन है, वायलेट नहीं कर सकता। All police officers be provided with a checklist containing specified sub clauses under section इतना कि इकतालीस ए का नोटिस दिया कि नहीं दिया, चेक करो, चेकलिस्ट बनाओ, हाँ तो टिक लगाओ, ना तो क्रॉस करो, बाद में फंस जाएगा पुलिस वाला। इसलिए लिखा, लिखित कर दिया, सारा सिस्टम बना दिया। The police officer shall forward the checklist, checklist duly filled and and furnish the reason and material which which necessitate the arrest while forwarding producing the accused before the magistrate for further detention. Magistrate साहब को दीजिए चेकलिस्ट बना करके, हाँ हम दिए कि नहीं दिए, क्यों नहीं दिए, रीजनिंग क्या है, सब चीज दीजिए। और उसके बाद देखना पड़ेगा, वो देखेंगे, यदि सही लगेगा तो ऑथराइज करेंगे फर्दर डिटेंशन को, इफ नॉट बोलेंगे छोड़ो इसको, तुम्हें भी डांटेंगे, क्या कर रहे हो यार तुम, दिमाग खराब है क्या तुम्हारा। वही चीज चलता है court. The magistrate while authorizing detention of the accused shall peruse the report furnished by the police officer in terms above, above said, and only after recording its satisfaction the magistrate will authorize detention. तभी होगा जब उनको सेटिस्फाई कर दोगे कि दिस अरेस्ट इज इंपॉर्टेंट, जरूरी है, तभी होगा, अदरवाइज क्या होगा, ऐसा कहा जाएगा कि छोड़ दो इसको। The decision not to arrest an accused be forwarded to the magistrate within 2 weeks <clears throat> from the date of the date of date of the institution of the case, with a copy of the magistrate, copy to the magistrate, which may be extended by the superintendent of the police of the district for reasons to be recorded in writing. क्यों अरेस्ट नहीं कर रहे हैं उसका रीजनिंग एसपी साहब लेके जाओ, वहाँ लेके जाओ, आप देख दीजिए मजिस्ट्रेट साहब को जाकर। Notice of appearance in terms of 41 A CRPC be served on the accused within 2 weeks from the date of institution of the case. Case institute होने के 14 दिन तक, within 2 weeks, within चौदह, 14 दिन क्या होगा, आप जो है नोटिस सर्व कीजिए, which may extended by the superintendent of police of the district for the reasons to be recorded in writing. या फिर एसपी साहब आप रिकॉर्डिंग, राइटिंग रिकॉर्ड कीजिए कि क्यों आप बाद में 41 ए का नोटिस दे रहे हैं। Correct failure, failure to comply with the direction aforesaid shall, apart from rendering the police officer concerned liable to departmental action, they shall also be liable to be punished for contempt of court to be instituted before the High Court having territorial jurisdiction. मैंने शायद कल ही आप ही को बता रहा था या किसको बता रहा था मतलब लास्ट क्लास में कहते even if the judgment, the orders, the decisions is pronounced by the apex court, for their contempt you can approach to the high court. ये चीज यहाँ लिखा हुआ है कि failure to comply with the directions aforesaid shall, apart from rendering the police officer concerned liable for departmental action, departmental action तो होगा ही होगा, साथ के साथ they shall also be liable for, liable to be punished for contempt of court to be instituted before the High Court having territorial jurisdiction. Authorizing detention without recording reasons as aforesaid by the judicial magistrate concerned shall be liable for departmental action by the appropriate High Court. We hasten to add that the directions aforesaid shall not only apply to the cases under section 498A IPC or section 44 of the Dowry Prohibition Act in case in hand, but also, but also such cases where offense is punishable with punish, imprisonment for a term which may be less than 7 years or which may extend to 7 years, whether with or without fine. बोला कि ये गलती मत कर लेना कि आप रिस्ट्रिक्टिव अप्रोच लगा करके बोलो अरे ये तो 498 वाले में हुआ था, ऐसा नहीं है। कोई भी पनिशमेंट हो, हार्डली मैटर्स, कोई भी ऑफेंस हो, हार्डली मैटर्स, यदि उसका पनिशमेंट अप टू 7 इयर्स है तो यही गाइडलाइंस को आपको फॉलो करना पड़ेगा। और यदि नहीं करते हैं, कंटेम्प्ट लगाइए हाई कोर्ट में, देखना कैसे भागेंगे पुलिस वाले। हमने एक दो बार लगाया है, बहुत भयानक भागते हैं, उसके बाद चैम्बर में आके गिरे रहेंगे, वकील साहब यार विड्रॉ कर लो, आगे से नहीं करेंगे, क्या करो, कोई बात नहीं, आ जाओ चाय पीते हैं, आगे से मत करना, बस इनको टाइट करना जरूरी है, ठीक है। एक दो बार मैंने किया, बता रहा हूँ। तो we direct that a copy of the judgment be forwarded to the Chief Secretary as also the Director General of the Police of all the states, uh, state government and union territories, and the Registrar General of all the High Courts for, for onwards transmission and ensuring its compliance. By order dated so and so, Arnesh Kumar, State of Bihar, this court had granted provisional bail to the appellant on certain conditions. We make this order absolute. In the result, we allow the appeal, making our aforesaid direction so and so, so and so, so and so absolute with direction. समझ में आ गया बात? समझ में आया केस क्या है और क्या हुआ है, क्यों लैंडमार्क केस है अरनेश कुमार का? इसका रीजनिंग पता चला आपको या नहीं पता चला अभी तक?
Yes sir.
नहीं पता चल गया,
Yes. Yes sir, yes.
बहुत बढ़िया, वेरी गुड, ठीक है, समझ में आ गया। कोई दिक्कत दिक्कत है क्या?
सर
हाँ जी,
सर वो हमारे इंक्रीज होंगे व्यूज जो ऐप पे व्यूज वाला इसमें?
एक बार में ऐसा क्या है जो आपको समझ में नहीं आता मैडम? ऐसा क्या पढ़ा दिया मैंने जो समझ में नहीं आया आपको एक बार में?
नहीं सर, एक्चुअली ना मेरा अभी फर्स्ट ईयर है तो मेरा ये सब्जेक्ट नहीं है, तो मैं बाद में भी देखूँगी तो उसमें व्यूज कम हो रहे हैं।
हाँ तो इसीलिए तो पाँच व्यूज दिया है, पाँच नहीं आठ व्यूज है मुझे लगता है। कितना व्यूज है भैया?
सर फाइव है।
फाइव है, तो इसीलिए तो पाँच दिया है कि एक अभी भी देख लो तब भी चार बचा रहे। अब क्या चाहती हैं?
सर फिर फिर भी कम से कम टेन व्यूज तो होने चाहिए।
क्यों एक बार में समझ में नहीं आता क्या?
तो सर एक बार में जरूरी थोड़ी है, एक, एक बार बैठे तो पूरी वीडियो एक साथ देखेंगे।
हाँ ये जरूरी है, आप लिख लीजिए इसको। एक बार जब बैठिए आप क्लास करने के लिए तो ये एक डेढ़ घंटे का क्लास हुआ है ना, उसको करके ही उठें, नहीं तो नहीं उठें। यदि आपका कंसंट्रेशन यदि एक डेढ़ घंटा भी नहीं है तो फिर लॉ पढ़ने का कोई मतलब नहीं।
Okay sir.
ठीक है, तो ये बिल्कुल सही पॉइंट आपने किया, बिल्कुल जरूरी है कि यदि आपके पास एक आध घंटे हो तभी आप क्लास शुरू करें। क्या आप नॉर्मल क्लास जब करती हैं फिजिकल क्लासेस में तो क्या करती हैं? दस मिनट बाद टीचर को बोलती हैं क्या मास्टर साहब जा रहे हैं जरा घूम के आ रहे हैं, बोलती हैं क्या ऐसा? नहीं बोलती। हम भी नहीं बोलते थे अपने शिक्षक को। क्लास यदि डेढ़ घंटे का है, एक घंटे का है, पैंतालीस मिनट का है, तो जो भी करना है उसके बाद करना। ऐसा नहीं कि इधर इंस्टाग्राम भी चला रही हैं, उधर व्हाट्सएप भी चल रहा है, उधर कुछ और चल रहा है। मैं specifically I am not telling to you, in general इस वीडियो को जो भी देखेंगे बाद में बहुत सारे क्वेरीज आ रहे हैं, तो डोंट टेक इट अदरवाइज कि आपने सर पॉइंट आउट कर दिया, मुझे नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, मुझे आपसे दुश्मनी नहीं, मैं आपको जानता तक नहीं, तो ऐसा तो नहीं है। कंसंट्रेशन बनाना जरूरी है। यदि एक घंटे का क्लास है तो एक घंटे आपके पास समय हो तभी देखें, अदरवाइज यदि आप ऐसा करेंगे कि दस मिनट देख लिया फिर चला गया इंस्टाग्राम पर मैसेज करने, नहीं बढ़ेगा views, to be very frank. और ऐसा कौन सा सब्जेक्ट है भैया जो एक बार में आपको समझ में नहीं आया, किसी को भी समझ में नहीं आया? आज जो डेढ़ घंटे का क्लास लिया है, क्या है ऐसा जो समझ में नहीं आया, कोई बताएँगे क्या?
सर बात वो नहीं है, अभी मैंने जस्ट LLB ज्वाइन करी है, मेरा फर्स्ट सेमेस्टर है।
कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं, डोंट वरी, धीरे धीरे सब समझ में आ जाएगा, परेशान मत होइए। बस इस चीज का ध्यान रखिए कि आपके पास जब समय हो तभी देखें इसको, ठीक है? तो इससे क्या होगा, व्यूज बर्बाद नहीं होगा।
Okay sir.
रही बात कि फिर भी समझ में नहीं आया कि जी पाँच बार में मुझे समझ में नहीं आया, एक ईमेल लिखेंगे, रीजंस रिकॉर्ड करेंगे कि सर ऐसे ऐसी बात है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, स्लो मैं समझती हूँ, पढ़वा दूँगा। लेकिन इसका ईमेल आप रीजनिंग के साथ, जैसे पुलिस ऑफिसर को अभी डायरेक्शन था ना रीजनिंग देने का, वाई अरेस्ट, समझ रहे हो? वैसे रीजनिंग देंगे कि कौन सा टॉपिक ऐसा था जो समझ में नहीं आया। मुझे भी तो देखना पड़ेगा ना कि ऐसा मैं क्या पढ़ा दिया हूँ कि बच्चे को एक बार में समझ में नहीं आ रहा या पांच बार में समझ में नहीं आ रहा। मैं उस पर काम करूंगा, दोबारा उस टॉपिक को और बहुत अच्छे तरीके से समझाऊंगा जबकि एक ही बार में समझ में आ जाए। तो आप रीजनिंग दीजिए, मैं बढ़वा दूंगा, डोंट वरी, ठीक है।
सर लीगल वर्ड का थोड़ा डिफिकल्ट आ रहा है।
क्या आ रहा है डिफिकल्ट?
लीगल वर्ड समझ में नहीं आता है,
लीगल वर्ड इसमें समय लगता है, it takes time, it takes time, समय लगेगा, दो तीन साल लगेगा इसमें समझने में, दो तीन साल लगेगा, ठीक है।
मेमोराइज नहीं होता है सर, बहुत सारा
ये एकाएक नहीं हो, एक अब कोई बोले कि मेडिकल वर्ड नहीं समझ में आ रहा, क्या करोगे?
ओके
नहीं आएगा समझ में, टेक्निकल चीज है ना, तो उसमें आप जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा अच्छा होगा, प्रैक्टिस से ही आएगा कोई शॉर्ट।
सर, लीगल वर्ड के लिए कुछ डिक्शनरी परचेज करना पड़ेगा मेमोराइज के लिए?
अरे डिक्शनरी उक्शनरी से कुछ नहीं होगा, कितना इतने मोटी डिक्शनरी आती है, आप एक बार थोड़ी पढ़ लोगे। Practice makes a man and women perfect, man perfect ही बोलते हैं बट वुमेन में जोड़ देता हूँ। प्रैक्टिस कीजिए, मतलब केसेस पढ़िए जितना ज्यादा।
हाँ सर वही।
इप्से डेक्सिट, अभी एक वर्ड आया था, इप्से डेक्सिट आया था ना, अरे आया था कि नहीं आया था?
Yes yes yes
इसे याद, आपको
हाँ सर।
यस सर।
भी याद होना चाहिए क्या होता है इप्से डेक्सिट। पढ़ो, निकालो निकालो निकालो, अभी अभी गूगल करो, गूगल करो उसको।
मनगढ़ंत बात सर। सर मनगढ़ंत बात।
मनगढ़ंत बात आया ना, तो जब भी मनगढ़ंत बात की बात आएगी, आपको बोलने की इच्छा होगी, तो आप क्या बोलेंगे?
Yes sir.
इप्से डेक्सिट यदि बोल दिया तो 99% को समझ में नहीं आएगा, तो वही 99% में आप भी हैं, तो उसको धीरे धीरे होगा ना, केसेस पढ़ोगे तो दो चार चीज नया सीखोगे, है ना। Whims and fancies of the police, ये सब यूज होता है लीगल पार्लेंस में। तो जितना ज्यादा आप केसेस पढ़ोगे, मैं सोच रहा हूँ एक कोर्स बनाऊं इस पे, लेकिन टाइम नहीं है एक्चुअली। आप लोग को असिस्ट करो तो शायद मैं कर भी दूं, लेकिन <laughs> दिक्कत है ऐसे एक्चुअली।
yes sir, please assist.
जो हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स हैं उनको बहुत दिक्कत होता है, और यदि अच्छे से समझा दिया जाए तो आप जिंदगी में कभी नहीं भूल सकते हो ऐसी चीजों को, ठीक है। तो लेकिन इसमें थोड़ा मेहनत तो लगेगा, टाइम लगेगा, एनर्जी लगेगा, ठीक है। अच्छा, हम मैंने क्वेश्चन पूछा था कि ऐसा क्या था आज डेढ़ घंटे में आपको समझ में नहीं आया, ऐसा कुछ है? कुछ है ऐसा? अरे कुछ है ऐसा?
सर वो आपने सर वो पुलिस वाले के खिलाफ जो कंटेम्प्ट था सर वो वापस लिया, तो सर इसमें आप डिस्प्रूव नहीं हो जाएंगे सर?
अरे नहीं नहीं, नहीं होंगे डिस्प्रूव, डिस्प्रूव नहीं होंगे। कंटेम्प्ट का जो एरिया है, कंटेम्प्ट का जो पर्पस है बहुत लिमिटेड होता है। यदि बंदा खुद ही कबूल कर रहा है कि गलती हो गया, आगे से नहीं करेंगे, तो क्षमा कर दो, कोई बात नहीं, लेकिन बार बार नहीं। मैंने दो तीन बार तो किया, इनको रगड़ा हूँ तेजी में, तब जा करके एस एच ओ आ गया, अरे यार वकील साहब आगे से नहीं करेंगे, गलती हो गया, नया नया है, अभी पोस्टिंग हुआ है, देख लो थोड़ा, कोई बात नहीं, बुला देना, भेज देना चैम्बर में, पूरा कंसेप्ट समझा दिया अरेस्ट का, साहब नहीं पता, ठीक है आप समझा देते हैं, आप आगे से मत करना, जैसे आपको क्लास ले रहे हैं ना, क्लास ले लिया, समझ में आ गया, आ गया समझ में, अब तो नहीं करोगे ना, नहीं साहब अब नहीं कर, कोई बात, विड्रॉ कर देना, कोई बात, विड्रॉ करवा दिया।
अरे पर्पस किसी को जान थोड़ी मार दोगे यार। अरे बंदा जब खुद ही बोल रहा है कि नहीं था समझ में नहीं आया, नहीं सीआरपीसी पढ़े हैं सब, आपके जैसे पढ़े लिखे तो है नहीं, अब गलती हो गया आगे से नहीं करेंगे, क्या करो, जान थोड़ी मार दोगे उसका। हाँ नहीं करते ऐसा काम, ठीक है। हाँ वो यदि अकड़ गया तो कोई बात नहीं, देखेंगे फिर हम देखेंगे। समझ में आ रहा है <clears throat> ये चीज? अरे मैं क्वेश्चन जो पूछ रहा हूँ उसका आंसर तो करने, और तुम लोग दूसरा क्वेश्चन पूछ रहे हो। मैंने ये पूछा कि डेढ़ घंटे के क्लास में मैंने ऐसा क्या बताया जो आपको समझ में नहीं आया? अच्छा आ गया
समझ में आता है सर, लेकिन याद नहीं रहता।
आ गया सर।
तो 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 फिर एक एक्स्ट्रा व्यूज की जरूरत क्यों पड़ रही है?
सर याद नहीं रहता है
याद तो नहीं ही रहेगा, याद रहेगा तब आपके पास पीडीएफ है ना, उसको प्रिंट आउट निकलवा के पढ़ो ना, एक बार पढ़ो उसके बाद ये वीडियो देखो, देखो कैसे याद हो जाता है। सिस्टम होता है हर चीज का, काम करने का तरीका होता है, आप काम करोगे तो होगा। व्यूज बढ़ाने में मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सीख नहीं पाओ। प्रेशर होना चाहिए दिमाग पे कि एक ही व्यूज है जो पढ़ना है यही, कोई काम नहीं करेंगे फिर। दस दस मिनट वाला हिसाब जो आजकल चल रहा है वो गलत बात है, और इसीलिए मैं बहुत, हाँ बताइए।
सर एक रिक्वेस्ट है sir, if you don't mind.
नहीं नहीं, I will never mind.
आप यस हम we are the students, okay.
अरे student, student, yes yes
And हमको भी पता नहीं था कि व्यूज फाइव टाइम्स ये है।
yes
And previously also we have seen like ten minutes और five minutes some students view are not increasing.
yes Yes,
At least from this time you make it five views, we are aware.
five, five views तो है ही, कितना व्यूज है?
नहीं, क्योंकि मेरा भी खत्म हो गया सर। मैं भी दस मिनट देखा था, दस मिनट पाँच मिनट कुछ वीडियो देखा था।
ओके खत्म हो गया। अच्छा तो दस मिनट पांच मिनट नहीं करो, ठीक है, ओके, ठीक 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 है, ठीक ठीक है, ठीक है।
यस, अभी आप बता दिया ना, एटलीस्ट this time make it.
रील्स थोड़ी है भाई, लॉन्ग क्लास है ना, रील थोड़ी है मार दिया स्वैप सिक्सटी सेकंड में, वैसे नहीं होगा। आजकल दिक्कत है कि माइंड भी वही ट्रेन हो गया ना, जल्दी जल्दी जल्दी, ये सब कंसेप्ट है, इसको समझने में समय लगता है। एनीवे मैं बढ़वा दूंगा, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन इसका ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्योंकि मैं अपने एंड से नहीं बढ़ा सकता। यहाँ पे मैं टेक्निकल मेंबर नहीं हूँ, जो टेक्निकल टीम करती है उसको बार बार ईमेल करो, फिर लेक्चर नंबर दो, अरे बहुत ताम झाम है, दिमाग खराब होता है, सारा काम छोड़ के यही करता रहूँगा। तो ठीक है, मैं करवा दूंगा, लेकिन ध्यान रखिएगा आगे से, ठीक है, Okay.
Yes sir, thank you.
और कुछ? चलिए इस केस को पूरा थोरोली पढ़ेंगे, और जो लीगल वर्ड आ रहे हैं, सुनो सुनो, अच्छे वकील जज बनना है, ध्यान से सुनो। ये सब जो इप्से डिक्सिट आ गया, कुछ और आ गया, जो लीगल वर्ड आपको अच्छा लगे तो आप उसको अलग नोटबुक बना लो। इसके लिए मैं अलग से बोलूंगा, फिर बनाओगे तब तो फिर हो गया। अलग से बना लो और उसको रिवाइज करते रहो। जब बोलने की बारी आए तो ट्राई कर लेना बोल करके, अच्छा लगेगा सुनने वाले को भी, आधे को समझ में आएगा आधे को नहीं आएगा, तो अपना डिक्शनरी ओपन करता रहे, उसका लोड है। कई सारे जज साहब को तो कई बार डिक्शनरी खुलवा दिया हूँ कोर्ट में, तो ये <laughs> होता है ये भी, तो उसको आप तैयार अभी से करो तभी तो होगा, अदरवाइज कैसे होगा, ठीक है। तो <laughs> डोंट वरी, और धीरे धीरे हो जाएगा, केसेस पढ़ने का आदत डालिए, ओके।
इसको मैं यहीं रोकता हूँ, बाकी फिर से मिलते हैं किसी और दूसरे लेक्चर में। एंजॉय कीजिए, बाय बाय, गुड नाइट।
Thank you.
Yes sir. Sir
हाँ हाँ बोलो।
हाँ सर मैं बोला था कि अ, ये जो पीडीएफ है इसे एप्लीकेशन में अपलोड हो जाती है, ठीक है।
अरे अपलोडेड है ऑलरेडी भाई, क्या बात कर रहे हो, देख लो जाके, अपलोडेड है, ठीक है, Okay bye bye.
Okay sir, thank you sir. Okay, thank you so much sir.